में रभीना में देजनी उसलाइमें आपसे भी कास्पाय गते आए देखते एक नजराज की हेडलाइन पर सरकार का नया प्लान अब छोटे शर और गाउं में भी होगा हाट अटक का इलाज मोदी और शाको दो गुजराती चोर कहना भाजपा की इसनेता को पड़ गया भारी सनी देवल भाजपा से लड़ेंगे चुना अब खबरे विसार से सरकार का नया प्लान अब छोटे शर और गाउं में भी होगा हाट अटक का इलाज हाट अटक आना किसी भी व्यक्ति के लिए बेहग खतरनाक होता है इसमें व्यक्ति के पास बहुत कम समय रहता है इस दोरान अगर उनका इलाज नहों पाए तो सम्मंदिक व्यक्ति की जान तक चले जाती है जा सरकाल ने Community Health Center यानी CHC और जिला अस्पताल में हाट अटक के मरीजों के लिए थंबो लाइंसेस थेरिपी देनी की तयारी कर ली है पीडर पर अपने ही पार्टी के नेताओं के खिलाप टिपर्णी करने पर लफनों के भाजपा के वरिष्ट नेता IPC हक को पार्टी ने छे साल के लिए निलंपित कर दिया है दरसर सीहन ने भाजपा के नेतुत्व का उलेखन गुजरादी चोर के रूप में किया था आरपीसी अपिछली तीन दशकों से भाजपा में रएकर काम कर रहे थे उन्होंने अपने ट्वीटर अकाउंट पर लिखा है कि देश का पीम क्या टीशट और चाय का कब बेशते हुए अच्छा लगता है भाजपा वो पार्टी रही है जिसमें अपने विचारों से लोगों का दिल जीडिल जीत कर जगब बनाई है मिस क्वाल देकर और टीशट बैनकर कार्यकरताओं की खेती असंभो है जिसके बार 6 सार के लिए उन्हें इदिलंबित कर दिया गया है लोगसबा चुनाव सनी देओल बीजेपी के टीकेट चुनावी गमा गमी जोरू से चल रही है उमिद्वारों का एलान लगातार हो रहा है इसे बीच बीजेपी के सीट से सनी देओल के चुनाव लड़ने की चर्चा हो रही है भाजबा पंजाब की गुर्दासपूर लोगसबा सीट से वॉलेबर्ट अभी नेता सनी देओल जहां लड़ने जा रहे है तो MNS News Live की कबर देखने के लिए MNS Hindi आप पाजी प्लेस्टों से डाउनलोड करे और हमारे चानल को लाइक, सब्सक्राइब, शेर करना बिलकुल भी न भूले तक तक के लिए धन्यवाद